सब्सक्राइब कीजिए techmind studio YouTube channel को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
Hello guys hamare youtube channel techmind studio पर आपका स्वागत है। तो गाइज आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि जब आप kinemaster को प्ले स्टोर से डाउनलोड करके अपने यूट्यूब चैनल के लिए वीडियो एडिटिंग करते हैं तो आपके वीडियो में इस तरह का watermark आ जाता है, यानी कि लोगो टाइप का आ जाता है, जिससे आपके वीडियो की क्वालिटी ख़राब हो जाती है। तो गाइज इस watermark को कैसे रिमूव करें, यानी कि इस watermark को कैसे हटाए, यही इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो गाइज अगर आप भी जानना चाहते हैं कि इस watermark को कैसे रिमूव करें, यानी कि कैसे हटाए, तो इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। और गाइज अगर आप इस चैनल पर नए हैं और अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड कलर वाला सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ साथ बेल आइकन को दबाकर ऑल पर क्लिक कर लीजिए ताकि हमारे कोई भी लेटेस्ट वीडियो की जानकारी आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए गाइज इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइज सबसे पहले आपको एक काम करना है, जो आपने kinemaster प्ले स्टोर से डाउनलोड किया था सबसे पहले उसे डिलीट कर देना है। तो गाइज kinemaster को डिलीट करने के बाद आपको क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। गाइज आप चाहे तो किसी दूसरे ब्राउज़र को भी ओपन कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। गाइज क्रोम ब्राउज़र ओपन हो जाने के बाद सर्च बॉक्स पर क्लिक कर लेना है और टाइप कर लेना है kinemaster pro APK। Type करने के बाद सर्च कर लेना है। गाइज सर्च करने के बाद आपको थोड़ा नीचे आना है और तीसरे नंबर पर आपको एक वेबसाइट का नाम दिख जाएगा A P K done dot com, आपको उस पर क्लिक कर लेना है। गाइज इस वेबसाइट का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, तो आप वहां पर भी क्लिक करके इस वेबसाइट पर आप जा सकते हैं। तो गाइज वेबसाइट ओपन होने के बाद गाइज वेबसाइट का इंटरफेस आपको कुछ इस तरह से दिखेगा। तो गाइज आपको थोड़ा नीचे आ जाना है और यहाँ पर आपको kinemaster का कई सारे वर्जन मिल जाएंगे, तो आपको किसी पर भी क्लिक कर लेना है। गाइज जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह से ऐड आएगा, तो आपको क्रॉस मार्क पर क्लिक कर लेना है। तो गाइज जैसे ही आप क्रॉस मार्क पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने kinemaster डाउनलोड करने का ऑप्शन मिल जाएगा, तो आपको ओके पर क्लिक कर लेना है। तो गाइज जैसे ही आप ओके पर क्लिक करेंगे तो kinemaster डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। तो आप डिटेल्स पर क्लिक करके डाउनलोडिंग प्रोसेस देख सकते हैं। तो गाइज जैसे ही kinemaster डाउनलोड हो जाए तो आपको kinemaster को इंस्टॉल करने के लिए आपको उस पर क्लिक कर लेना है। तो गाइज परमिशन देने के लिए आपको सेटिंग्स पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपको अननोन सोर्सेस का ऑप्शन दिखेगा, तो आपको इस ऑप्शन को ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद गाइज आपको नीचे इंस्टॉल का ऑप्शन दिख जाएगा, तो आपको इंस्टॉल पर क्लिक करके एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है। तो चलिए गाइज kinemaster इंस्टॉल हो गया है। तो चलिए गाइज kinemaster को ओपन करके मैं अभी आपको कोई वीडियो को एडिट करके दिखाता हूँ कि watermark आ रहा है या नहीं।
तो गाइज kinemaster ओपन होने के बाद आपको इस तरह का इंटरफेस दिखेगा, तो आपको लेफ्ट स्लाइड कर देना है।
उसके बाद आपको स्टार्ट का बटन दिखेगा तो आपको स्टार्ट बटन पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद गाइज मैं प्लस वाला आइकन पर क्लिक कर लेता हूँ। उसके बाद 69 का रेशो सेलेक्ट कर लेता हूँ। और गाइज मैं आपको दिखाता हूँ किसी वीडियो को एडिट करके कि watermark आ रहा है या नहीं। तो चलिए गाइज ये वाला वीडियो सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो गाइज वीडियो सेलेक्ट करने के बाद गाइज अब आप ऊपर देख सकते हैं watermark नहीं आ रहा है। तो गाइज अब आप इस तरीके से watermark remove कर सकते हैं। तो उम्मीद है गाइज ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो एक लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए ताकि उसको भी इस ट्रिक के बारे में पता चल सके। और गाइज अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड कलर वाला सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ साथ बेल आइकन को दबाकर ऑल पर क्लिक कर लीजिए ताकि हमारे कोई भी लेटेस्ट वीडियो की जानकारी आपको सबसे पहले मिल सके। तो मिलते हैं गाइज ऐसे ही कोई अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।